Welcome friends, graduate roles में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करते हैं दोस्तों। आज आपके लिए एक बेस्ट टॉपिक लेकर आए हैं। सो फ्रेंड्स, इस बार हम डिस्कस करने वाले हैं फाइनेंशियल ईयर 23-24 में जो Tax कलेक्शन का बजट बनाया था तो अब रिवाइज कर दिया गया है, जो मंडे रिवाइज कर दिया गया है। सो हम उसी के रिलेटेड थोड़ा सा आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। सो फ्रेंड्स, आप इस आर्टिकल को पढ़ना चाहते हैं तो आप B S stand business standard में न्यूज़ में आप यहाँ देख सकते हैं, वहाँ पर आपको ये आर्टिकल मिल जाएगा। Business स्टैंडर्ड का फ्रंट पेज ही आपको ये पेज मिल जाएगा। So friends, this is a best estimate हम कह सकते हैं, और बजट भी काफ़ी अच्छा सा बनाया था। सो फिर फिलहाल जो भी बजट बनाया था आफ्टर टू मंथ्स काफ़ी ज़्यादा बदलाव इंडिया में देखने को मिला, इसलिए एक बार रिवाइज रिटर्न किया, रिवाइज एस्टिमेट किया गया, तो काफ़ी अच्छा सा रिवाइज रिटर्न में आपको रिजल्ट देखने को मिलता है। This is the best कह सकते हैं फिलहाल इस समय इंडिया की ग्रोथ के लिए। फ्रेंड्स, इंडिया में business बढ़ रहे हैं, इसलिए गवर्नमेंट ने क्या किया, इंडिया की जो Tax कैलकुलेशन का फरवरी में बनाया था, सो फिलहाल उसे रिवाइज करके उन्होंने रिजल्ट निकाला है। काफ़ी अच्छा सा रिजल्ट देखने को मिलता है। बजट में आपको देखने को मिलेगा डायरेक्ट Tax का calculation 14.2 trillion, this is a very biggest amount हम फिलहाल इस समय कह सकते हैं। जो रिवाइज किया गया है, जो मंडे 16.5 जो रिवाइज एस्टिमेट आपको यहाँ देखने को मिलता है, काफ़ी बड़ा सा डिफरेंस आपको इसमें से देखने को मिलता है। This is a very difference. सिर्फ दो ही महीने में इतना इंक्रीज हो सकता है, तो आप सोच सकते हैं कंसिस्टेंसी इसी प्रकार business ग्रो होता तो इंडिया में आपको लगभग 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 थर्टी के ऊपर आपको थर्टी ट्रिलियन के ऊपर आपको ग्रोथ देखने को मिल सकता है इस बार। सो फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छा सा डेवलपमेंट इंडिया में हो चुका है और हो रहा है, आगे भी होगा। फ्रेंड्स, नेट कैलकुलेशन की हम बात करेंगे तो 6.6 ट्रिलियन इतना आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी अच्छा सा ग्रोथ होता हुआ दिखाई देता है। और ग्रॉस कलेक्शन की हम बात करेंगे तो 19.7 ट्रिलियन इतना आपको देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छा सा डायरेक्ट Tax कलेक्शन होता हुआ दिखाई दे रहा है। कारपोरेट income tax की हम बात करेंगे तो कारपोरेट income tax में 10.4 trillion, this is the biggest amount फिलहाल इस समय कारपोरेट इंडस्ट्री के लिए कह सकते हैं। और पर्सन जो पर्सनल income tax रहते हैं नाइन पॉइंट सिक्स ट्रिलियन आपको यहाँ देखने को मिलता है, जैसे कि सैलरी हो गया, कैपिटल हो गया, जो पर्सन जो पे करते हैं वो Tax है। और रिफंड की हम बात करेंगे तो रिफंड में 3.7 ट्रिलियन देखने को मिलता है, काफ़ी बड़ा अमाउंट है रिफंड का भी। सो फ्रेंड्स, इसे हम देखेंगे तो काफ़ी अच्छा सा रिटर्न हमें यहाँ से देखने को मिलता है। और जब बजट एंड जो रिवाइज रिटर्न किया गया उसकी जो परसेंटेज आपको देखने को मिल सकता है सेवन पॉइंट सिक्सटी थ्री परसेंट का आपको ग्रोथ देखने को मिल सकता है बाईस तेईस में। काफ़ी अच्छा सा ग्रोथ फ़िलहाल इस समय देखने को मिल सकता है। सो फ्रेंड्स, बजट जब बजट बना था, आप यहाँ देख सकते हैं 16.5 ट्रिलियन जो आपको मैं बताया था, और 22 में और 14.20 ट्रिलियन इतना था। आपको यहाँ पर भी डिफरेंसेस देखने को मिलता है। आप यहाँ सारे के सारे इंफॉर्मेशन पढ़ेंगे तो आपको आ, किस किस में कितना कितना परसेंटेज डिफरेंसेस और ग्रोथ होता हुआ दिखाई देता है। आ, जितना भी आपको यहाँ ग्रॉसेस आपको नज़र आ रहा है, ग्रॉस इनकम जो भी मैंने भी यहाँ बताया था कितना परसेंटेज से इंक्रीज हुआ है, आपको यहीं पर पता चल जाएगा। सो फ्रेंड्स, आप यहाँ देख देख सकते हैं 24% से आपको इंक्रीज होता हुआ दिखाई देता है। सो फ्रेंड्स, आप इस आर्टिकल को भी पढ़ लीजिए फ्रेंड्स। मैंने एक शॉर्ट एक समरी आपके लिए लाया था। काफ़ी अच्छा सा business इंडिया में ग्रोथ होता हुआ दिखाई दे रहा है, जिस फ़िलहाल हम सब के लिए बेस्ट है फ्रेंड्स। ऐसे ही हम इंडिया को आगे बढ़ाएंगे और इंडिया की सारे के सारे बिजनेसेस आगे बढ़ाने का एक जज्बा रखेंगे। जो भी युवा पीढ़ी है, हम सब के लिए एक, एक मोटिवेशन है।